Magical Fish Machine गरियाल नाम के गौव में दास और बविता नाम के पती-पत्नी रहते थे वो हर रोज तालाब में जाकर मश्लियां पकड़ते थे उनका एक मश्ली बेचने का स्टॉल था वो जो मश्ली पकड़ते थे उनका अलग-अलग किसम के व्यंजन बना कर उस टॉल में बेचने थे एक दिन जब वो तालाब के पास आये तो गाउं का मुख्या जीतू और व्यापारी प्यारे लाल वहां खड़े थे देखो दास अपसे तुम इस तालाब में मश्ली नहीं पकड़ सकते क्योंकि प्यारे लाल जी ने इसे लीस में ले लिया है यहां ये कृत्रिम तरीके से मश्लियां तयार करेंगे और उन्हें बेचेंगे तुम्हें अगर मश्लियों की ज़रूरत हो अब से तो इनसे ही खरीदना होगा समझे ये क्या बात हुई जी तू जी हम तो हमेशा से ही आम मश्लियां पकड़ते आये हैं आप अपने मर्जी से ये तालाब उने कैसे दे सकते हैं वैसे भी कृत्रिम तरीके से मश्लियां पालने से कई किसम की बिमारियां होती है देखो दास ये सब पंचायत का फैसला है एक बार पंचायत ने दस्तकत कर दिया उसके बाद कोई कुछ नहीं कह सकता और रही बात कृत्रिम तरीके से पालने की मश्लियों को तो इसमें गलत क्या है तो उनकी जनसंख्या भी तो बढ़ रही है उनके डिमांड के हिसाब से सप्लाई करना हो तो कृत्रिम तरीके से ही तो मश्लियां पालने होंगे और कोई चारा नहीं है ये सुनकर दास की पत्नी बविता देखो बविता जोश में आकर तुम कुछ भी बोल रही हो ये मेरे हाथ में नहीं है ये सरकारी और है उनोंने इंकम बढ़ाने के लिए और डाला है मैंने तो सिरफ दस्तकत किया ठीक है अगर तुम इस तालाब के लिए बोली लगाना चाहते हो तो बताओ मैं तुम्हें ही दिला देता हूँ तब प्यारे लाल परेशान होकर अरे ये क्या मुख्या जी अगर पैसे कम पढ़ रहे हैं तो बोलो और दे दूँगा पर ये नई मुसिबत क्या खड़ी कर रहे हो अरे आप चुप रही है ना प्यारे लाल जी अरे हर बात पर इतना ड़ते क्यों हैं ये तो दिहारी कमाने वाले मजदूर लोग हैं इनके पास एक दिन गुजारने के लिए पैसे नहीं होते तो लाखों की बोली कहां से लगाएंगे आरे मैंने तो यूही कह दिया फ्लो में सोच में पढ़े दास और वविता से जीतू देखो दास तुम ये ना सोचो की प्यारे लाल ने तुमारे बारे में नहीं सोचा ओ देखो ओ तालाब के जो उपरी वाला हिसा है न वहां तुम बे जिजक जितने मश्लियां पकड़ सकते हो पकड़ लो ठीक है अ क्या बात करते हो जीतू अरे वो तालाब का उपरी इसा है सब जानते हैं कि वहां मश्लियां नहीं होती तो मैं वहां क्या पकड़ू देखो भई यूँ तुमारी हर इच्छा पूरी करने के लिए हम कोई देवता नहीं है अगर मर्जी हो तो वहां मश्लिय पकड़ो वरना रहने दो अगर आना कानी की और यहां मश्लिय पकड़ ने आये तो हाथ पैर तोड़ दूँगा खबरदार चलो मुख्या जी कहकर वो दोनों वहां से चले गए यूँ बेचारे वे दोनों ना मश्लिय पकड़ पाकर ना ही अपना स्टॉल चला पाकर बहुत दुखी थे एक दिन उनके घर एक भिकारी आया ए माई बहुत भूग लगी है माई कुछ खाने के लिए दो ना माई तुम्हें पुन मिलेगा अरे भया हमें माफ कर दो तुम्हें देने के लिए हमारे पास कुछ भी नहीं है हम भी तुम्हारी दरब भीग मागना चाहते है पर हमारा आत्मसमान हमें रोकता है बुरा न मानना भया मुझे सब पता है बेटा कहकर अपना हाथ हिलाया बस यह एक मशीन प्रकट हुआ उसे देखकर पती पतनी दोनों हैरान हो गए बेटा यह एक मैजिकल फिश मशीन है इसे तुम पानी के पास ले जाओ और पाइप को पानी में डालो बस वो मशलियों को आकरशित करेगा और तुमें देता रहेगा महाशय आप हैं कौन और आप हमारी मदद क्यों कर रहें आपका बहुत बहुत धन्यवाद अरे तुम मुझे कुछ भी समझो कोई बात नहीं एक और बात कहना भूल गया यह मशीन सिरफ मशलिया नहीं पकड़ती लेकिन मशली के व्यंजन भी बनाती है इस मशीन द्वारा तुम खूब पैसे कमाओ और खुश रहो कहकर गायब हो गया वे दोनों हैरान होकर प्रणाम करने लगे यूँ वे दोनों उस मशीन को लेकर तालाब के उपरी भाग में गये और वहाँ पाइप को पानी में डाला मशीन को आन करते ही उस मशीन से बहुत सारे मश्लियां बाहर गिरने लगी ये देखकर दोनों बहुत खुश हुए बाद में फिश टॉल में जैसे ही मश्लियों को मिशीन के अंदर डाला तो दूसरी और से कई किसम के व्यंजन बाहर निकलने लगे उन्हें खा कर लोग बहुत खुश हुए यूं हर रोज मिशीन की मदद से मश्लियां पकड़ते और स्टॉल में कई किसम के व्यंजन बना कर बेशते यूं उन्होंने खुब पैसे कमाए लेकिन प्यारे लाल और उसके आदमी ने बहुत कोशिश की पर एक भी मश्लिय नहीं पकड़ पाए एक दिन प्यारे लाल के आदमियों ने प्यारे लाल को उस मश्लियां के बारे में बताया प्यारे लाल गुस्य में अपने आदमियों के साथ उस मशीन के पास आया क्यों प्यारे लाल जी आप हम जैसे बोले लोगों को धोका दे सकते हैं लेकिन भगवान को ठग नहीं सकते आप देखना चाते हैं कि मश्लिया कैसे पकड़ते हैं देखे हमारा जादूरी फिश मशीन, कहकर उसने फिश मशीन को आउन किया, बस एक एक करके मश्लियां फिश मशीन से बाहर गिरने लगी, ये देखकर प्यारे लाल दंग रह गया, बाद में दास ने मशीन के एक सिरे में एक मश्लि को डाला, तो दूसरी ओर से बढ़िया सा व्यंजन बाहर निकला, ये देखकर प्यारे लाल और दंग रह गया, क्या, तुम जानते हो तुम किससे बात कर रहे है, ये सोचकर कि तुम बड़े आदमी हो, हम आराम से बात कर रहे थे, अगर गुंडा करदी करने की कोशिश की, तो देख लो, अरे मेरे पती पहलवान रह चुके है, जरा हाथ लगा कर तो देखो, खुद बखुद पता चल जाएगा, ये जैसे ही गुंडे उसके पास आये, तो दास ने उसको पटक के मारा, वे सब डर कर वहां से भाग गये, उस दिन से बविता और दास तालाब से मशली पकड़ते, और मशीन के सहारे से कई किसम के विंजन बना कर अपने फिश्टॉल में बेचते हुए खुशी-खुशी रहने लगे, गरीब का मिनी गो कार्टिंग रेस उद्यपूर के गाउ में राजिव और धीरू केकर दो गरीब कॉलनी के बच्चे अच्चे दोस्त मन कर रहते थे एक दिन में दोनों उनके घर के सामने सड़क पर गरीब खिलोनों के साथ केल रहे थे तो उदर कार में आकर एक आदमी कौन हरे तुम लोग सड़क के बीच में केल रहे हैं? ये सड़क तुम्हारा बाप ने बनाए समझा क्या? हटो हटो रस्ते से देखिए सै सारे बच्चे अपने घर के सामने ही खेलते हैं तब कार के अंदर से विजय का बेटा राहुल इतना ही नहीं हमें जो गेम केलना है वो तुरं तयार हो जाता है मालुम है? तो अब हमें क्या करना है तुम्हारे पास बहुत पैसे है ना जाके ग्राउंड में खेलो अपनी बखवास हमें क्यों सुना रहे हो पिता जी चलिए इदर से इन गरीब लोगों के साथ बात करके हम टाइम वेश्ट कर रहे हैं कहकर दोनों उदर से कार में चले गए ऐसे कुछ दिन बीतने के बाद एक दिन राजीव और धिरू स्कूल से वापस आ रहे थे तो उनको एक ग्राउंड में कुछ बच्चे गो कार्टिंग रेस करते हुए दिखाई दिये थे उनको देखकर ये लोग रुख गये थे उस ग्राउंड में राहुल और उनके दोस्त गो कार्टिंग कर रहे थे वो देखकर राजीव से धिरू अरे राजीव ये गो कार्टिंग बहुत बढ़िया है ना हमें भी खेलने देंगे क्या वहाँ देखो तो कौन है वो घमंडी राहुल हम जैसे लोगों को तो बिल्कुल आने ही नहीं देगा चाहो तो हम ऐसी काड़िया बना कर सड़क पर खेल सकते है तब उदर विजे आकर क्योरे गंदे बच्चे इधर बैठ कर देख रहे हो उपर से ये तो गो कार्टिंग तयार करता हूँ कहकर बकरा है देखो विजे साब हम आपके ग्राउन में थोड़ी आए हैं हम तो बाहर हैं और अपनी बाते कर रहे हैं बीच में आप क्यो गुसते हो मैं गुस नहीं रहा हूँ रहे हीरो तुमारे अवकाद क्या है दिका रहा हूँ तुम जितना भी कोशिश करो लेकिन उस ग्राउन में तो कदम नहीं रख सकते हो अगर रखे तो भी उसमें काम करने के लिए होगा हमारे बच्चों से रेसिंग करके तो जीत नहीं सकते हो देखो विजे साब हमारी जीत का फैसला करने वाले आप कौन होते हो वो तो हमारे हाथ में है अरे वाह जीत फैसला कहकर बड़े बड़े हीरो जैसे बाते कर रहे हो ऐसा नहीं है कि तुम तुरंट घर जाकर गो कार्ट को तयार करके हमारे उपर रेसिंग के लिए आ जाओगे क्या बापरे मुझे तो बहुत ड़र लग रहा है अगर हम मांगे तो सच में गो कार्ट तयार करेंगे इतना ही नहीं आपसे मुकाबला के लिए भी तयार हो जाएंगे अरे तिरी तो तुम्हारे दोस्ते भी बढ़कर कौमडी एटम जैसे लग रहे हो जाओ जाओ जाकर काम देख लो कहकर चला गया उस रात राजीव उनके घर में गहरे सोच में था तब धीरू का पिता गनेश उदर आया और राजीव से गनेश देखो राजीव बेटा धीरू ने मुझसे सब कुछ कहा था तुमको गो कार्ट चाहिए ना मैं तो वेल्डिंग का काम करता हूँ हमारे बज़ेट में तुमको अच्छा गो कार्ट तायार करके देता हूँ एक हफ़ते के बाद दो गरीब गो कार्ट को तायार करके उनको दिया तब राजीव धीरू बहुत कुछ होकर उनको चलाए राजीव गनेश से थैंक यू अंकल यह तो बहुत बढ़िया है सूपर इतना ही नहीं बहुत स्पीड भी पकड़ रहा है और यह साइकल टायर्स लगाने के वज़े से बहुत बढ़िया दिख रहा है अंकल हाँ मेरे दोस्त के पास दो पुराने गो काट का इंजेंस को खरीद कर उनको मौडिफई करके दिया और मैंने मेरे पास जो आइरन था उससे मॉल्डिंग करके पूरा तैयार किया और टायर्स लगाने के लिए मेरे पास पैसे कतम हो गये थे इसलिए साइकिल का टायर्स को लगाया लेकिन इसका स्पीड बिल्कुल काम नहीं हुआ चाहिए तो ये ओरिजिनल गो कार्ट से भी मुकाबला कर सकते है तब राजियू और धीरू कनेश को टैंक्स कहेकर उन गो कार्ट में कुछ दिनों तक खेलते प्रैक्टिस करने लगे ऐसे वे कुछ दिन प्रैक्टिस करने के बाद ग्राउन में विजय और राहूल के पास जाकर क्यों विजय सर देखिए हमारे होममेड गो कार्ट हमसे मुकाबला करेंगे क्या अरे क्यों रे काटून्स ये कहां से मिला शायद प्यास बेचने वाले के पास खरीदे हो क्या प्यास और आलू बेचने वाले के पास ही लिये है शर्त लगाने की हिम्मत है की नहीं? ये बोलो तब तो कुछ बड़ी बड़ी बाते कर रहे थे ना क्यों? अब डर लग रहा है क्या? मुझे क्यों डर्ग लगेगा मुकाबला के लिए हमारे हीरोस कब से तयार है अगर आप आएंगे तो आप के लिए एक शरत भी तयार करके रखा हूँ शरत ये है कि अगर आप रेस में जीत गए तो इस Go Card Ground में आपको Life Time Free Membership में दिलाता हूँ अगर आप हार गए तो 10 साल के लिए इस Go Card Ground में मुफ्त में काम करना चाहिए क्यों बोलो ओके या नो ओके मुकाबला के लिए हम तयार हैं जाए जाके तयार कीजिए मुकाबला के बारे में धीरू और राजिव उनके मा पिता को बोले एक हफ़ते के बाद मुकाबला के लिए सब तयार कीए रेस में Home Made Go Card पर राजिव और धीरू नया Go Card पर राहुल और उनके दोस्त सब तयार थे मुकाबला शुरू हुआ सब लोग तालिया बजाए पहले से ही राहुल उनके Go Card से राजिव और धीरू का Go Card को धक्का देने के लिए बहुत कोशिश किया था लेकिन राजिव बहुत चालाक से चला कर बच गया और उनका Go Card का रफदार बढ़ाया राहुल और उनके दोस्तोर रेस में दूसरों को धक्का देने के कोशिश में पीछे पड़ गए थे हुआ है राजिव और धिरू उस रेस में वहतरीन से जीत गए तब सब लोग तालिया बजाए तब उनको गो काट में लाइफ टेम मेंबर्शिप दे कर प्राइस भी दिये तब विजे राजिव के पास आकर राजिव बेटा तुम लोग तो सच में शानदार से जीत गए आप में तो अच्छे गो काट का रेसर्स भी है इसलिए मैं अपना खुद के पैसों से नया गो काट्स खरीद कर देता हूँ तब राजिव और धीरू उनको धन्यवाद कहे थांक्यू विजे अंकल